हस्तियों को पूछताछ के लिए समन भेज सकती है। रिया के ड्रग्स कनेक्शन की तफ्तीश में एक्ट्रेस सारा अली खान, रकुल प्रीत सिंह और फैशन डिजाइनर सिमोन खंबाटा का नाम सामने आया है। NCB के सूत्रों से ये पता चला है कि रिया ने सारा अली खान से कई बार ड्रग्स ली थी। NCB सूत्रों के मुताबिक सारा अली खान एक हाई प्रोफाइल ड्रग पेडलर से जुड़ी हैं, जिसकी तलाश में NCB जुटी है। NCB सूत्रों के मुताबिक कुछ ड्रग पेडलर से सारा और रिया दोनों के संपर्क थे और यही नहीं, सारा दूसरे ड्रग पेडलर से भी ड्रग्स लेती थी। और NCB सूत्रों के मुताबिक सारा ने रिया को भी ड्रग्स पेडलर से ड्रग्स दिलवाई है, जो कि सुशांत तक पहुंचती थी। और यही नहीं, सुशांत के लोनावला के केयर टेकर रईस ने भी NCB और सीबीआई को दिए अपने बयान में सारा अली खान का नाम लिया था और बताया था कि वो कुछ महीने तक सुशांत के लोनावला वाले Farmhouse में आती थी। और इधर सुशांत के Farmhouse पर छापेमारी के दौरान NCB को नशे में इस्तेमाल होने वाली कई चीजें बरामद हुई हैं। छापेमारी के दौरान सुशांत के घर के अंदर से हुक्का पीने में इस्तेमाल किया जाने वाला सामान समेत दवाइयां मिली हैं। NCB की नजर अब सुशांत के Farmhouse पर आने वाले लोगों पर है कि कौन-कौन से लोग सुशांत के Farmhouse पर आते थे। NCB ने Farmhouse के पास का सीसीटीवी का डीवीआर भी सीज किया है। NCB की टीम Farmhouse के आगे उस जगह पर भी गई जहां सुशांत रिया के अलावा दो बॉलीवुड की एक्ट्रेस को लेकर वो गए थे और उस आइलैंड और ड्रग्स पार्टी की जानकारी भी NCB की टीम को मिली है। तो लगातार जो जानकारी NCB को मिल रही है उससे इस इन्वेस्टिगेशन को और ज्यादा आगे बढ़ाने में मदद मिल रही है। अब NCB की टीम Farmhouse के आगे उस जगह पर भी जाने की तैयारी कर रही है जहां सुशांत रिया के अलावा दो बॉलीवुड की और एक्ट्रेसेस के साथ गए थे। उस जगह पर जाकर NCB अपनी इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएगी और ये पता करने की कोशिश करेगी कि आखिर वहां ऐसा क्या था, वहां क्या ड्रग्स को लेकर चीजें आगे बढ़ाई जाती थी, क्योंकि लगातार Farmhouse से मिल रही चीजें इसी ओर इशारा कर रही हैं। सुशांत के पूर्व ड्राइवर अनिल आदिवासी ने News18 से बातचीत में दावा किया है कि उन्होंने सुशांत को कभी ड्रग्स लेते नहीं देखा और सुशांत के घर सारा अली खान आती थी और वो उसको लेने भी जाते थे। अनिल के मुताबिक जब तक वो नौकरी पर रहे दोनों में कोई दिक्कत नहीं थी।
किस तरह का रूटीन होता था, कौन आता जाता था घर में, उसके बारे में कुछ बताएं हमें।
ऐसा तो कोई आता जाता नहीं था और उतने समय सर बहुत बिजी थे और सब बोलते डिप्रेशन में थे, ऐसा कोई बात नहीं था। सर एकदम नॉर्मल, एक, जैसे आम इंसान रहते हैं सेम वैसे रहते थे।
सारा आती थी घर पे, आप उनको लेने जाते थे, वैसा कुछ था?
हाँ, सारा मैम कभी-कभी आती थी, एक दो बार शायद मैं लेने गया, ड्रॉप भी करने गया, बाकी कोई नहीं आता जाता था।
बहुत सारी चीजें कही जा रही हैं कि सुशांत जो है वो ड्रग का सेवन करते थे, आप उनके साथ हर वक्त रहते थे, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप उनके ड्राइवर हैं, उनके साथ रहते होंगे, बहुत सारी चीजें, आपको भी कुछ आइडिया होगा। कभी अनिल ने देखा कि सुशांत जो है वो ड्रग ले रहे हैं?
नहीं सर, देखो मैं तो ड्रग पहचानता नहीं कैसे होता, कभी देखा नहीं, पर सर सिगरेट पीते थे वही देखा मैं। ढाई महीने था, ढाई महीने में कभी ऐसा देखा नहीं कि वो ड्रग्स ले रहे।